जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा वीडियो है, एक व्यूअर हैं जिन्होंने हमसे तीन सवाल पूछे हैं और उनका जवाब मांगा है। तो चलिए हम इस वीडियो के माध्यम से उनको जवाब देते हैं। उनका पहला सवाल है, vishvamitra का जन्म किस जाति में हुआ और वह बाद में ब्राह्मण कैसे कहलाए? तो सुनिए, वाल्मीकि रामायण बालकांड पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि vishvamitra और वशिष्ठ की लड़ाई चल रही थी, जहां पर vishvamitra अपने आप को क्षत्रिय बताया और वह ब्राह्मण बनना चाह रहा था। तो ब्राह्मण वशिष्ठ के जो पुत्र हैं वह उस पर आक्रमण कर देते हैं, मतलब उसके यज्ञ में नहीं जाते हैं और उसके यज्ञ को बाइकआउट कर देते हैं। तो क्षत्रिय है, ब्राह्मण कैसे बन जाएगा? क्योंकि उस समय सिर्फ ब्राह्मणों को ही वेद पढ़ने पढ़ाने का अधिकार था, क्षत्रियों को नहीं। इनका दूसरा सवाल है, अगर शूद्रों को पढ़ने लिखने की स्वतंत्रता नहीं थी तो वाल्मीकि जी रामायण जैसे ग्रंथ कैसे लिखें? वाल्मीकि नीचे जाति के थे, इस पर बहुत सारे भ्रम फैलाते हैं और आए दिन मीडिया पर भी यह बातें होती रहती है कि वह छोटे जाति के थे। आप किसी भी तरह की कोई व्याख्या कर लीजिए, लेकिन उसे यह कभी भी साबित नहीं होता कि जिसको आप निजी जाति के कह रहे हैं उन्होंने रामायण की रचना कर दी और आपने उनका एक समाज भी बना दिया। यह लोग वाल्मीकि समाज के हैं, लेकिन आपने जो राम मंदिर बनाया उनमें उन्हीं का अधिकार गायब कर दिया। अगर वास्तव में आप यह मानते हैं कि वह नीची जाति से है या किसी भी dalit वर्ग के थे, तो जितने भी राम मंदिर हैं उनका मालिकाना हक उनके जाति वालों को दे देना चाहिए था। जब वाल्मीकि ने रामायण लिखा है तो फिर जितने भी पंडा पुरोहित मंदिरों पर कब्जा क्यों किए हुए हैं? सारे अधिकार वाल्मीकि समाज को दे देना चाहिए, लेकिन ऐसा कभी होने वाला नहीं है। फिर भी आपकी जानकारी के लिए बता देती हूँ, वाल्मीकि रामायण में स्पष्ट बताया है कि वाल्मीकि ब्राह्मण थे। प्रश्न करने से पहले कुछ ज्ञान हासिल कर लेना चाहिए। जाहिलों की तरह सवाल खड़ा करने से कोई ज्ञानी नहीं बन जाता है। इनका तीसरा सवाल है, अगर ब्राह्मण और क्षत्रिय शूद्रों के हाथों का पानी नहीं पीते थे तो राम जी सबरी के जूठे बैर कैसे खाएं? तो सुनिए, आप धूर्त, मूर्ख, जाहिल, गवार हो। आपने सही कहा, चुनौतियों से लड़ना तो आसान है पर चूतियों से लड़ना मुश्किल है। आप पर यह सवाल सटीक बैठता है। जिस व्यक्ति ने कभी रामायण उठाकर नहीं पढ़ा, गपोरी कथावाचकों की बातों को सुनकर ज्ञान बघारने आ जाते हैं। आपसे मैं कहना चाहती हूँ, पहले अपने धर्म ग्रंथ को पढ़ो, तभी जाकर अपना ज्ञान बघारना। आपके ज्ञान के लिए बता देती हूँ, पूरे वाल्मीकि रामायण में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है कि सबरी के जूठे बेर राम ने खाए, लेकिन वहीं सबरी जो कि राम से 80 साल की बूढ़ी महिला थी, राम ने उसे अपने पैर धुलवाए क्योंकि वह निजी जाति की थी। वहीं शूद्र sambuk Rishi की हत्या राम इसलिए कर देते हैं क्योंकि वह शूद्र होकर ज्ञान प्राप्त कर लेता है। तो आपका जाहिलपूर्ण सवालों का जवाब ज्ञानपूर्ण बातों से मिल गया होगा। अपनी मानसिकता बदल लीजिए और हमें भी चुनौतियों से लड़ने में मजा आता है, चूतियों से नहीं। ऐसे मूर्खों से बच के रहिए। मिलेंगे ऐसे ही तर्कपूर्ण बातों के साथ। आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। ऐसे ही तर्कपूर्ण वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ऐसे जाहिल गंवारों से बचते रहिए। धन्यवाद।